अगर आप Arts के स्टूदेंट हो, अगर आप Commerce के स्टूदेंट हो या फिर Science के स्टूदेंट हो और आपको CUET exam के थूँ अपनी stream को change करना है हमारे पास बहुत ऐसे बच्चे आते ही जो कहते हैं भईया हम Science के स्टूदेंट है और हमें Arts में admission लेना है भईया हम Commerce के स्टूदेंट हो हमें Arts में admission लेना है भईया हम Arts के स्टूदेंट है हमें Commerce का ये BVA वाला course करना है हमें B.com करना है तो क्या हमारे लिए रहेगा policy हमारे लिए क्या eligibility होगी stream को हम कैसे change करें क्या paper हमें CUET में देना पड़ेगा फलाना फलाना बहुत तरीकी कोशन बच्चे हमसे पूछते हैं तो क्या आप लोगों के लिए eligibility criteria रहेगी 2023 में CUET exam में stream change करने को लेकर इसके उपर आज ये वीडियो dedicated है छोटी सी वीडियो होगी लेकिन बहुत ही किफायती वीडियो है इसलिए आपको end तक देखना है तुम्हारे बहिया के चैनल है अंटोर्ड मैक तुम्हारे पूरे CUET के जरवी से लेकर तुम्हारी college में admission तक तुम्हारे साथ रहेंगे इस बात का मैं बादा करता हूँ देखो बाद ऐसी है बच्चे कि CUET में आपको कुछ चीज़े समझना पड़ेगा ये जो exam है ये basically एक common exam है arts, growth, science, law या फिर commerce, law ऐसा कुछ नहीं है कि आपको particular arts जाके अपने form में select करना है science select करना है, commerce select, नहीं आपको subject से select करने है औक जो stream change की जब हम बात करते हैं तो वो CUET से मतलब नहीं है वो university to university depend करती है अब आप अपनी eligibility कैसे कोजोगे ये मैं बताता हूँ for example आप अगर science के छातर हो और आपको CUET का जो top university, Delhi university को example लेते हैं जातर बच्चे duo target करते हैं तो अब यहाँ पर बीच में एक बात बुछा दू, बहुत important है कि अगर आप CUET 2023 की तयारी कर रहे हो अब अगर आप अब अबने class to world में हो या कभी भी CUET की आपको तयारी करनी है तो हमारे पास CUET के पूरे courses available है A to Z हम पूरी preparation कराते है Arts के लिए भी, Science के लिए भी, Commerce के लिए भी BA, BCOM, BSC, BTEK, BBA या फिर BALB, Journalism, कोई भी course आपको करना है किसी भी प्रकार की तो आप हमारे WhatsApp नमर तो स्क्रीन के पर given है इस WhatsApp नमर पे contact करके आप हमारी course को join कर सकते हो इस WhatsApp नमर पे जाके आपको बताना है भी आमें ये domain चाहिए, ये GT चाहिए, ये language चाहिए इसको recording आपको course सेंट कर देंगे ध्यान रखना हमारे जो course है वो English Medium में है हम आपको demo videos बेज़ देंगे आपको demo videos पसंद आती है और मैं खुद आप लोगों से जुड़ा रहूँगा mentorship आपको देते रहूँगा, मेरी बातचीत खुद आप लोगों से होगी personally इस बात के tension मतलो अब भाईया बात आती है कि भाईया आपको मान लो for example लेना है top college में Delhi University में admission आपको एकर science के छातर होगा political science, history, geographic का पेपर दे आओ आपको B.A. में admission लेना है, आप science के छातर हो आपके dual में PCM या PCB है तो आप arts के subjects के paper नहीं दोगे CUVT में, आपको paper दोगे सिर्फ और सिर्फ अपने science का ही मान लो आपको political science में honors करना है B.A. में और आप science के छातर हो तो उसका जब आप DU का जब requirement देखोगे तो political science honors के लिए एक language प्लस 3 domain चाहिए तो एक language आप कोई भी ले लो, Hindi, English, कुछ भी and जब 3 domain की बात करेंगे तो वहाँ पे आप B.A. वाला domain मत लेना हो, domain वही लेना जो आपके class 12 में है, जैसे कि physics, chemistry, mathematics, physics, chemistry, biology, कुछ भी हो सकती है यहाँ पर commerce का भी बच्चा हो सकता है तो अगर आपको stream change करना है डेली उनिवस्टी के लिए तो आपको कुछ और करने की ज़रूरत नहीं है अपनी ही paper को लेना, जो paper तुम्हें देना है तो आपको stream का से क्या मतलब है आपको subject से क्या मतलब है आप तो English और GT का paper दो इसमें physics, chemistry, mathematics कोई भी डुमेन का तो कुछ काम नहीं है तो आप English और GT का paper दो आप जैनिकले eligible हो जाओगे सेन BHEB कहती है कि English और GT का paper दो आप BA के most of the courses में eligible हो जाओगे तो ये चीज आपको ध्यान देनी है कि university की क्या requirement है अगर वो university की जो requirement उसका अगर आप नहीं fulfill करोगे तो आपकी admission नहीं हो पाएगी अब ये किसी भी case में हो सकता है कोई BA का बच्चा भी जा सकता है B.com के course में मान लो आप BA के student हो और आपको B.com program करना है तो B.com करने के लिए क्या eligibility है एक language plus three domain तो एक language आप कोई भी दे दो Hindi English कुछ भी English दे दिया और तीन domain आप arts के छास रहते हैं तो आप arts वाले दो दे दो तीन domain प्टिकल साइंस, इस्टी, जग्राफी जो भी आपने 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 class 2 अथर पढ़ा है सबसे पहले चले जाओ CUET का official website पे cuet.samarth.ac.in जो दिखारा उग screen पे देखो इस website पे जाने कुछ आने कुछ आपको यहाँ पे तीन dot दिखेगी उस पे click करना या फिर laptop सो खरू लेना ऊपर आपको university नाम के एक option मिलेगी syllabus मिलेगी, university मिलेगी, home page मिलेगी लेकिन university वाले option पे आपको click करना, आपको click करो और जितने भी universities है, DU, JNU, BHU, JAMI, AMU या जितने भी universities, सब के list आपके सामने खुल जाएंगे, और सब पे click करके आप check कर सकते हो किसके लिए, कौन से course में क्या eligibility है, क्या requirement है, क्या criteria है और उसके according आप अपनी preparation शुरू कर सकते हो और ये सब चीज जब आप पता कर लोगे तो उसके बाद अगर आपको हमारी course चाहिए तो whatsapp number आपकी screen को परकिवन है इस whatsapp number पे आप contact करके हमाँ बता सकते हो कि भाई हमें ये domain, ये language और ये GT चाहिए और उसके according आपको पूरी course send कर दी चाहिए and then आप अपनी preparation शुरू कर सकते हो ठीक है, ये रही आपके लिए बहुत ही फाइथी और बहुत ही important पापिट था मुझे यसा लगता है, ये cover करना बहुत जरूरी था तो thank you so much for watching this video अगर आपको वीडियो पसंद आए, प्लीज वीडियो को लाइक करे चैनल को अगर आप नहीं हो तो चैनल को जरूर सब्स्क्राइब करें तुम्हाने भी यां टोल्ड मैं हमेशा तुम्हाने साथ रहेंगे लव यू, टाटा, पैर आए